हाय। सबसे पहले तो मैं कोई फ़िल्म क्रिटिक नहीं हूँ या रिव्यूअर नहीं हूँ। मैं एक नॉर्मल इंसान हूँ जो जिसे फ़िल्में देखना पसंद है। तो कल Adipurush का teaser release हुआ। आ, बात करते हैं शुरुआत से। ओम राउत जो डायरेक्टर है उन्होंने पहली फ़िल्म की है Tanhaji the unsung warrior Ajay Devgan के साथ। और उस फ़िल्म के लिए अजय देवगन सर को नेशनल अवार्ड भी मिल गया अभी फ़िलहाल ही। तो उसके बाद उन्होंने दूसरी फ़िल्म अनाउंस की Adipurush, जो रामायण पे बेस्ड है। तो उन्होंने उस फ़िल्म के लिए लिया राम के रोल के लिए प्रभास को, और रावण के रोल के लिए लिया है सैफ अली खान को, और सीता के रोल के लिए लिया है कृति सेनन को। तो कल इसका teaser release हुआ, जब से फ़िल्म अनाउंस हुई उसका थोड़ा हाइप बन गया कि तानाजी के बाद कोई और अच्छी फ़िल्म बनाएँगे ओम राउत। तो लेकिन कई जब तक शूटिंग चालू था कहीं से भी ऐसी खबरें नहीं आ रही थी कि वो कोई अच्छा सेट बना है, कोई बड़ा सेट बना है, Adipurush का ये हो रहा है वो हो रहा है। फिर भी क्या बना रहा है ओम राउत, इस पे इस पे सबकी निगाहें थी। तो पूरे शूटिंग के बाद, अब फ़िल्म बनने के बाद कल जब teaser release हुआ तो teaser देखने के बाद मतलब ओम राउत क्या बनाना चाह रहे थे वही समझ में नहीं आ रहा है। मतलब वो teaser देख के लग रहा है ना वो कार्टून लग रहा है, ना वो एनिमेशन लग रहा है, ना वो ढंग का वीएफएक्स है उसमें, ना वो नॉर्मल कोई फ़िल्म लग रही है। मतलब ऐसा लग रहा है कि वही लोग कंफ्यूज है कि उनको एक्चुअल में क्या बनाना है। अगर अवतार जैसा कुछ बनाना चाहते हैं तो उस लेवल के ना वीएफएक्स उसमें दिख रहे हैं, ना उस लेवल का कुछ उसमें एफर्ट दिख रहा है। कुछ कुछ लोग तो अभी ट्विटर पे देखा तो कुछ कुछ लोग तो इसे गेम कंसिडर कर रहे हैं कि भाई ये कुछ गेम बना दिए है क्या, ऐसा लग रहा है। तो मतलब teaser देख के जो कुछ हाइप था, कुछ थोड़ा बहुत लग रहा था कि कुछ अच्छा बनाएँगे ओम राउत, लेकिन teaser देख के ये नहीं लग रहा है कि ये फ़िल्म कुछ काम कर पाएगी और उनको क्या बनाना है ये ना व्यूअर्स समझ पा रहे हैं, ना Adipurush की टीम समझ पा रही है। तो उस बेस बेस पे उन्होंने क्या बनाया क्या नहीं बनाया है, ऐसा तो लग तो रहा है, लेकिन teaser देख के आ, बिल्कुल मज़ा नहीं आया। मतलब उन्होंने एक्चुअल में या तो कुछ बाहुबली जैसा नॉर्मल बनाना चाहिए था, या तो फिर ब्रह्मास्त्र जैसा कुछ थोड़ा अच्छा था। ब्रह्मास्त्र में भी था, अच्छे थे वीएफएक्स उस हिसाब से कुछ बनाना चाहिए था, लेकिन ब्रह्मास्त्र कैसे जरा नॉर्मल फ़िल्म लग रही थी तो उस हिसाब से वैसे कुछ बनाना चाहिए था। लेकिन ये अभी ये मतलब ये कौन सी सीरीज़ में, कौन से जॉनर में ये जा रहा है फ़िल्म Adipurush के मतलब ये पूरा वीएफएक्स बेस्ड है। और दूसरी बात ये है कि teaser में कुछ पलों के लिए लग रहा है कि ये एनिमेशन है और जैसे ही सीता की एंट्री होती है, लगता है नॉर्मल जैसा फील होता है उसका वो जो फ़िल्म है, वो एकदम नॉर्मल तरीके का दिखता है। और जब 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 प्रभास आ रहे हैं तब तब वीएफएक्स दिख, दिख रहा है। जो जानवर वगैरह दिख रहा है वो एकदम वीएफएक्स वाले हैं। और सैफ अली खान का लुक तो बिल्कुल ही नहीं जचा है। रावण मतलब ऐसा इमेजिन ही नहीं कर सकते हम कि ऐसे छोटे एकदम बाल करके एकदम कुछ तो अलग ही दिखाया है। मतलब वो रावण लग ही नहीं रहा है। सैफ अली खान है अच्छे एक्टर प्रभास भी अच्छे एक्टर है कृति भी अच्छा खासा काम कर लेती है। लेकिन ये मतलब सब डायरेक्टर के विजन पे बेस्ड है अभी कि वो क्या बनाना चाह रहे हैं। अभी लेकिन मज़ा नहीं आया। Let's see अभी ये बॉक्स ऑफ़िस पर क्या काम करती है, क्या नहीं करती है तो वो तो बाद में ही पता चलेगा। Okay thank you.